साहब के। सारा तो हमारा अधिकार चला गया, सारा संविधान चला गया और तुम हलवा पूड़ी खा रहे हो। अरे काय का जन्मदिन मना रहे हो तुम, कैसा जन्मदिन मना रहे हो, क्या था तुमने अपना जन्मदिन मनाया? जन्मदिन पे कोई अलग अलग मनाता है क्या?
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
आज का जो दिन है हमारा, वो दिन जो हम काम कर रहे हैं उसमें जितनी एनर्जी लगा रहे हैं उसका आधा महत्व है। आज का दिन है हमारा प्रेस का, मीडिया का, न्यूज का, यानी जितने भी माध्यम हैं, जो भी मीडिया जिसको बोलते हैं, YouTube, Facebook, social media, newspaper, सबका। और यहाँ मीडिया से कोई भी व्यक्ति, क्योंकि ये जो परिहार सर जो बनाते हैं और दोपहर में लगाते हैं और लगभग हम सब लोग इसको सारे ग्रुप में भेजते हैं, यहाँ कोई मीडिया का जो पर्सन है, जो मीडिया काम कर रहा है, वो कभी-कभार कोई इक्का दुक्का आता है, फोन करने के बाद भी आते नहीं। पर इससे घबराने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है कि यहाँ कोई ना भी आए तो भी नहीं घबराने की जरूरत है। क्योंकि सबसे पहले ये समझें कि मीडिया है क्या। मीडिया का जो हिंदी में मतलब करेंगे या पाली में करेंगे, मतलब होता है माध्यम, यानी कि मेरे और आपके बीच में क्या चीज है जो मुझसे लेके कोई चीज आप तक पहुंचा रही है या पहुं-, या पहुंचा रहा है। तो यहां जो माध्यम है, जो बीच में है, वो है ये जूम मीटिंग। इस पर मैं बोल रहा हूं और आप इस पर सुन रहे हैं, तो ये हमारा माध्यम है, ये हमारा मीडिया है। पुराने समय में कोई भी बात जो बुद्ध ने जानी पहचानी, या बुद्ध से पहले जो हमारे समण संघ के लोग थे, जब वो सन्निपात बहुल करते थे, आपस में मीटिंग करते थे, तो एक दूसरे से कैसे मैसेज और कैसे न्यूज और कैसे जानकारी पहुंचाते थे, उसका जो सबसे पहला तरीका है वो था साइन लैंग्वेज। यानी कि जब आवाज भी नहीं आई थी, आवाज भी बाद में बनी है, आवाज से पहले जो अंग बने थे शरीर के, आंख, नाक, कान या मुंह, यानी जो चीज हिलते हैं, मूवमेंट करते हैं, उनके हिलने के तरीकों को हमने हाँ ना, अच्छा बुरा में मान लिया। और वो साइनेज यानी कि जो बॉडी लैंग्वेज के चिन्ह है पूरी दुनिया में चलते हैं और अभी भी चलते हैं।
अभी भी हम घर में आधी भाषा वही इस्तेमाल करते हैं जो हमारी सबसे प्राचीन पहली भाषा है, पहला माध्यम है। आँख से मना कर देंगे, नाक से मना कर देंगे, मुँह से मना कर देंगे, जीभ से मना कर देंगे, बालों से मना कर देंगे, आईब्रो या भौं जो है उनसे मना कर देंगे, उनको तान देंगे, आँखें चौड़ी कर देंगे, आँखें कम कर देंगे, मुस्कुरा देंगे, गुस्सा कर देंगे, नाक फुला लेंगे, गाल फुला लेंगे, होठ दबा लेंगे, जीभ दबा लेंगे, हाथ उठाएँगे, उंगली उठाएँगे, कंधे उचकाएँगे, पैर हिलाएँगे, पैर चलाएँगे, टेढ़े करेंगे, मेढ़े करेंगे। ये सारे के सारे जितने भी लैंग्वेज के साइन है, ये बहुत प्राचीन है और पूरी दुनिया में चलते हैं। भाषा डेवलप हो गई, आवाज़ आ गई तो आवाज़ से काम चलाने लगे, फिर माध्यम आवाज़ बन गया। था मनुष्य ही, यानी कि मनुष्य अपने आप से ही कोई ना कोई हरकत करके या आवाज़ निकालकर अपनी बात को दूसरे तक पहुंचाता था। ये बात है, ये परेशानी है, ये अच्छा, ये बुरा, ये खराब, ये बात। फिर शब्द बनने लगे, शब्द बनने लगे, शब्द बनने लगे तो बात को ज़्यादा ज़्यादा बात को पहुंचाना और आसान हो। उसके बाद फिर वाद्य यंत्र बनने लगे, ड्रम सेट बनने लगे, ढमढम की आवाज़ होने लगी। तो एक दूसरे कबीले तक जो लोग होते थे वहाँ तक मैसेज पहुँचाने के लिए जो खाल के ड्रम बनाए जा, जाते थे, ढमढम की आवाज़ करते थे, उन ढमढम की आवाज़ के संकेत बनने लगे। और इन्हीं संकेतों को बाद में मोर्स की में, जो टेलीग्राम में, टेलीग्राफ में यूज़ होते थे, मोर्स की में भी वो आवाज़ से, टक टक की आवाज़ से शब्दों को बना देते थे और मैसेज आता था, वो वायर से आता था। तो पुराने समय में मनुष्य ने ये जानकारी, ये माध्यम थे हमारे। और बुद्ध ने जो माध्यम यानी कि जो एक दूसरे तक सूचना पहुँचाने का जो सिस्टम अडॉप्ट किया, वो उन्होंने मनुष्य के द्वारा यानी खुद के द्वारा, मुँह से बताने के द्वारा, मुँह से बात करने के द्वारा और अपने कपड़ों के द्वारा, जो वो कपड़े पहनते थे वो भी उनका माध्यम था, उससे बहुत सारी बातें समझ में आ जाती थी। और उससे भी बढ़कर जो उनका आचार और व्यवहार होता था, जो वो क्रियाकलाप करते थे, उस क्रियाकलाप से बहुत सारी बातें, बहुत सारा मैसेज बिना बताए लोगों में चला जाता। तो उनकी उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनके कपड़े का पहनना, उनका चलना, उनका आचार व्यवहार और उनकी बात करने का तरीका, वो सारे सारे माध्यम एक मनुष्य के जो डेवलप किए, वो बुद्ध ने सबसे पहले डेवलप किए। कैसे करना चाहिए, आप इसे ये कह सकते हैं कि जो आज के समय नेटवर्किंग में जो लैंग्वेज सिखाई जाती है, उसके जन्मदाता सबसे ज्यादा जो फाउंडर हैं वो बुद्ध रहे। कि जितने भी मार्केटिंग में, मैनेजमेंट में सिखाया जाता है, इनके जो माई बाप हैं वो बुद्ध ही हैं। उन्होंने ही अपने सारे सारे स्टूडेंट्स को यानी भिक्षुओं को वो सारी लैंग्वेज सिखाई जो आज भी अंग्रेजी में, फ्रेंच में, जर्मन में आप पढ़ते हो और बड़े बड़े साइंटिस्टों के नाम लेते हो, बड़े बड़े डॉक्टरों के नाम लेते हैं, उन सबके माई बाप, उनके पिताजी, उनके फाउंडर बुद्ध रहे हैं दुनिया के अंदर। पहले ऐसे जिन्होंने सब लोगों को लैंग्वेज में सिखाया।
तो ये जो माध्यम है, इस माध्यम को जैसे जैसे आगे बढ़ते गए और अक्षर बनते गए तो कागज़ तो था नहीं तो पत्थरों पे ये माध्यम जाने लगा। फिर पत्थरों की, फिर जो मूर्तियाँ हैं वो बनने लगी, फिर अक्षर ज्ञान आ गया, फिर उस पर बनने लगा, फिर जो पेड़ पत्ती है उस पर लिख के आने लगा, फिर ताम्रपत्र आ गया, तांबा आ गया, उस पर लिखने लगे, फिर कागज़ बना, कागज़ पर लिखने लगे, और फिर धीरे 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 छपाई खाने बन गए। छपाई खाने क्या बने, फिर क्रांति हो गई, क्योंकि पहले जो किताबें बनी वो किताबें हाथ से लिखी जाती थी। अरब के अंदर बहुत सारे लोगों का व्यवसाय था कि वो कुरान को हाथ से लिख के बेचा करते थे। और हमारे यहाँ भी जो मुगल बादशाह रहे हैं, औरंगज़ेब हैं, बताते हैं कि वो भी कुरान हाथ से लिखा करते थे, उसको बेचा करते थे और फिर उससे जो पैसा आता था उससे अपना घर चलाते थे, राज खजाने से पैसा नहीं देते थे, ऐसा बताया जाता है औरंगज़ेब के बाद। तो सारे लोग जितने भी चीजें महापुरुषों ने बताई हैं उनको हाथ से लिखा करते थे और छापे खाने आगे बताते हैं चीन के अंदर पहली जो किताब है वो धम्मपद छपी, दुनिया के अंदर सबसे पहली किताब, सबसे ज्यादा भाषाओं में छपने वाली, सबसे ज्यादा बिकने वाली जो किताब है दुनिया के अंदर वो धम्मपद ही है। और धम्मपद भगवंतु वदेन गीता है और उसी को बाद में संस्कृत रूप करके उसमें गॉड डालकर और उसके अंदर ये जितनी भी चीजें हैं वो डालने के बाद में फिर उसको गीता के नाम से जाना जाता है। बाकी सारी चीजें उसमें लगभग वही की वही है। तो ये जो माध्यम और जो मीडिया है, ये मीडिया अब बहुत तेजी से बढ़ रहा है। ये इतनी तेजी से बढ़ रहा है, इसकी इतनी इतनी फास्ट स्पीड हो, हो गई है कि मैं यहाँ बोल रहा हूँ, बहुत सारे लोग इसको रिकॉर्ड भी कर रहे हैं, क्योंकि मीडिया अब रिकॉर्ड हो जाता है और इसको रिकॉर्ड करके लाइव भी कर सकते हैं। वो लाइव भी कर रहे होंगे तो कुछ पता नहीं, सेव भी कर रहे हैं। 250, दो सौ इक्यावन फैमिली इसको देख रही हैं और ये कल इसका वीडियो आ जाएगा जो 10 20 30 हजार लोग इसको देख लेंगे, फेसबुक पे भी लगेगा, सब पे लगेगा। यानी कि आज जो बात हम कह रहे हैं वो एक दो घंटे के अंदर लाखों लोगों तक पहुँच सकती है। पहले ऐसा नहीं था। पहले एक बात कहने के लिए एक व्यक्ति को एक दूसरा व्यक्ति तैयार करना पड़ता था, उसको महीनों सिखाना पड़ता था, सालों सिखाना पड़ता था, फिर सालों सीखने के बाद फिर जब ट्रेन होता था फिर वो बाहर जाता था। तो सिखाने वालों का और सीखने वालों का काम बहुत लंबा चौड़ा था। और ये क्रांति जो बुद्ध ने की है, ये पूरी की पूरी क्रांति उन्होंने अपने पूरा जीवन लगा के की है। आप समझिए कि उस समय कितना कठिन था जब ये क्रांति। बाद में जितने भी महापुरुष आए उन्होंने गाकर, जो मीडिया था उनका गायन में बदला, गा गा कर तानपुरा लेकर एक तारा लेकर वो ये बातें बताया करते थे जितने भी संत वगैरह थे, और वो गा गा कर गली गलियों में इकट्ठा किया करते थे। वो उनका एक माध्यम था। बाबा साहब Ambedkar ने अखबार चलाया और वो स्पीच भी देते थे। और जो बाकी महापुरुष हैं उन्होंने भी सबने अखबार चलाए और सबने जो भी पर्चे छापे या हैंडबिल छापे या बोले, ये सारी चीजें उन्होंने की हैं। ये मीडिया और माध्यम।
कोई भी क्रांति, कोई भी जानकारी, कोई भी बात, ये तो सामाजिक हम क्रांति और सामाजिक बदलाव की बात कर रहे हैं, सामाजिक बदलाव की तो बात छोड़िए। घर के अंदर भी अगर कोई बात आपको अपने घर में किससे कहनी है तो कोई ना कोई मीडिया होगा, तब आप बात कह सकते हैं। या तो चिट्ठी लिखें उसको, या मुँह से बोलें, या इशारों से बोलें, या कहीं कोई ऐसी कोई लिख के कोई चीज़ बना के छोड़ जाएँ जो साइन लैंग्वेज का हो, कोई चिन्ह बना के छोड़ जाएँ, या किसी को कह के जाएँ, या रिकॉर्ड करके जाएँ, या वॉइस कॉल करके जाएँ, कुछ ना कुछ करें। यानी कि आपको अपने बेटे से, अपनी पत्नी से, अपने भाई से, अपनी माँ से, अपनी बहन से, अपने दादा से, अपनी दादी से, किसी से भी कोई बात अगर कहनी है तो आपको कोई ना कोई माध्यम अडॉप्ट करना ही पड़ेगा। यानी कि दुनिया के अंदर लाखों प्रकार के तरीके और लाखों प्रकार की जो चीज़ें चलती हैं और थोड़े से माध्यम चलते हैं, बिना माध्यम के, बिना मीडिया के सब बेकार है। इसलिए जो मीडिया जो शब्द है उसको हम रोज यूज़ करते हैं, रोज इस्तेमाल करते हैं। कोई ये कहता हो कि मैं मीडिया का एक्सपर्ट नहीं हूँ, मैं तो मीडिया के बारे में कुछ जानता नहीं हूँ, मैं तो कैसे अखबार छपता है मैं जानता नहीं, कैसे यूट्यूब चैनल बनता है मैं तो जानता नहीं, कैसे फेसबुक पे काम होता है मैं तो जानता नहीं, कैसे टीवी पे पिक्चरें चलती हैं मैं तो जानता नहीं, कैसे रेडियो में गाने चलते हैं मैं तो जानता नहीं, कैसे रेडियो में न्यूज़ आती है मैं तो जानता नहीं, मुझसे तो अच्छा बोला जाता नहीं, मैं अच्छा रिकॉर्ड कर नहीं सकता। ये बहाने हैं, क्योंकि 24 घंटे जब बच्चा पैदा होता है तभी से मीडिया को सीख लेता है, माध्यम को सीख लेता है। सबसे पहले वो रोता है, जो रोना है उसकी जो आवाज है वो उसका माध्यम है जो उसकी माँ के कान में पहुँचती है और उसकी माँ उसको दूध पिलाती है, यानी वो जानता है। उसके बाद में वो फिर हाथ पर हिलाता है, हाथ पर हिला के अपनी बातें करता है, फिर वो हाथ से इशारा करता है जब उसको बाहर जाना होता है। पैदाइशी मीडिया का प्रयोग करते आ रहे हैं हम लोग, पैदाइशी, यानी कि माँ के पेट में जब बच्चा होता है तो आवाज सुन के वो भी हाथ मारता है, तब वो अपने माध्यम से माँ को कोई ना कोई मैसेज देता है। मीडिया का कोई इस्तेमाल करना नहीं जानता है वो बिल्कुल झूठ बोलता है, उसको पता नहीं है बेसिकली कि वो तो जन्मजात मीडिया का इस्तेमाल कर रहा है, माध्यम का इस्तेमाल कर रहा है, और जब तक मरेगा तब तक करेगा। हम अपने लिए करते हैं, अपने खाने के लिए करते हैं, अपनी रोज रोजी रोटी के लिए करते हैं, अपने मनोरंजन के लिए करते हैं, अपने परिवार चलाने के लिए करते हैं, मगर सामाजिक काम के लिए हम कितना मीडिया का इस्तेमाल करते हैं ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि अब इमरजेंसी का टाइम है, अगर हमने अपने सारे मीडिया के माध्यम सामाजिक काम में इस्तेमाल नहीं किए तो हम मारे जाएँगे। इसलिए किसी व्यक्ति ने अगर कोई न्यूज़पेपर चलाता है तो न्यूज़पेपर से न्यूज़पेपर पढ़ने वाले को फायदा होगा, उन लोगों को जानकारी होगी। हमारा न्यूज़पेपर होगा, उसके बांटने की दिक्कत आती है, उसे छापने की दिक्कत आती है, महँगा काम है। कोई व्यक्ति अगर टीवी पे कोई अपना एड लगाता है, टीवी पे जानकारी लगाती है, हम नहीं लगा सकते क्योंकि टीवी बहुत महँगा है, टीवी पे हम अपनी कोई जानकारी दे नहीं सकते। कोई रेडियो है, एफएम है या कोई मीडियम वेव का रेडियो है, उस पर हम अपना एडवर्टाइजमेंट नहीं दे सकते कि समण संघ ऐसा है और वैसा है, इसमें जुड़िए जुड़िए, क्योंकि वो महँगा है और हम पैसे का लेन देन नहीं करते, ना हम पैसा लेते हैं ना हम पैसा देते हैं।
कोई व्यक्ति ये कहे कि मैं मैगजीन छाप के बांटूँगा तो हम मैगजीन छाप के बांटने की स्थिति में नहीं है, क्योंकि हम किसी भी हालत में ना पैसा ले रहे हैं ना दे रहे हैं। हम हैंडबिल भी नहीं छापते, हैंडबिल भी नहीं बांटते, मगर हम फिर भी काम कर रहे हैं और बहुत तेजी से कर रहे हैं। तो जो हमारे सस्ते माध्यम हैं, जो हमारा सस्ता मीडिया है, जो हमारी सस्ती चीज है, उसका इस्तेमाल करना सीखें और उसके लिए ये मान के चले कि हम जन्मजात मीडिया पर्सन हैं। हमें किसी का इंतजार नहीं करना है, किसी का मुँह नहीं देखना है। आपको यकीन हो या ना हो, पर मैंने इसका इस्तेमाल करना सीखा और मैंने जाना, तो आज मैं ये देखता हूँ कि ये कितनी तेजी से फायदेमंद हो रहा है। और पैसे देने की तो बात छोड़िए, इसमें तो पैसे मिलते भी हैं। अगर आप फेसबुक पेज बनाएँगे तो पैसा मिलेगा, अगर आप यूट्यूब पेज बनाएँगे तो पैसा मिलेगा। अगर आप एक ऑडियो के लिए आता है, जो एक सॉफ्टवेयर है, जो एक यहाँ प्लान चलता है स्पोर्टी करके, उस पर अगर अपनी ऑडियो डालेंगे तो उस पर भी पैसा मिलता है। इंडिया में अभी नहीं मिलता, मगर पूरी दुनिया में मिलता है। स्पोर्टी करके है, उसमें बहुत सारे चैनल हैं। एक बार उसमें ऑडियो डाल डाल दीजिए, वो ऑडियो पड़ी रहती है। मैंने अपना चैनल बनाया हुआ है और उसमें वो ऑडियो पड़ी हुई है। कुछ नहीं करना, सिर्फ रिकॉर्डिंग करनी है और डाल देना, रिकॉर्डिंग करनी है डाल। कोई भी बच्चा आपको सिखा देगा कि कैसे स्पॉटिफाई पे कैसे करके काम चलता है। तो मीडिया मैन, मीडिया पर्सन हर एक को बनना पड़ेगा। जैसे घर में हम चिट्ठी लिखते थे पहले, हमारे पिताजी यहाँ आ गए, हमको ये भेज दो, ये काम, ये काम, ये काम, वैसे ही आपने चिट्ठी लिखकर अब भेजनी कहाँ है, फोटो खींचकर व्हाट्सएप पर डालनी, फोटो खींचकर आपने यूट्यूब पर डालनी। जैसे आप बोलते हैं, बात करते हैं, बस वही बातचीत आपने रिकॉर्ड करके फेसबुक पर डालनी है। वो लाइव भी डाल सकते हैं, वो रिकॉर्डेड भी डाल सकते हैं। इसकी चिंता छोड़ दीजिए कि उसमें हमने गलत बोला या सही बोला। आप जैसे बैठे हैं वैसे आपने काम करना है, क्योंकि आपने हर तरीके से जानकारी को पहुंचाना है। जानकारी के पहुँचाने के तरीके को माध्यम बोलते हैं। जानकारी कैसे पहुंचाई है इससे कोई लेना देना नहीं है। आपने जानकारी पहुँचा दी, इसका मतलब कोई ना कोई माध्यम इस्तेमाल हुआ, काम हो गया। आपने कोई सूट वूट पहन के नहीं बैठना है, कोई टाई नहीं लगानी है, कोई पीछे आपके बहुत बड़ा ड्रॉ बैकड्रॉप नहीं होना चाहिए, कोई बड़े कैमरे की जरूरत नहीं है, कहीं कुछ करने की जरूरत नहीं है। बस आप इच्छा शक्ति पैदा कीजिए कि खुद हर व्यक्ति को माध्यम बनना है। कोई आएगा नहीं, कोई इसलिए नहीं आएगा क्योंकि सबका रोजगार है, सबका प्रोफेशन है। अगर आप यूट्यूब वालों को बुलाएँगे कि यूट्यूब वालों हमारी वीडियो बना दो, तो वो आने का, जाने का, कैमरे का, खर्चे का अपने परिवार के लिए पैसे लेगा ही लेगा और आपको देने पड़ेंगे, उसका प्रोफेशन है। आप अगर अखबार छापोगे तो अखबार के लिए जो एएनआई करके जो संस्था है, वो संस्था सारा न्यूज देती है, उसका पोर्टल खरीदना पड़ेगा, उस पर न्यूज आएँगी, फिर आपको प्रेस से अखबार छपाना पड़ेगा, फिर आपको घर घर जाके बांटना पड़ेगा, फिर उनसे पैसा लेना पड़ेगा। बहुत लेंथी काम है। हमने 20 साल पहले किया था, भारत टाइम्स के नाम से किया था, बीस हजार रुपये पर डे खर्च होते थे और उसको 20 आदमी भी नहीं पड़ते थे, वो रद्दी बन के जाता था, क्योंकि उसको पहुँचाने का काम बहुत मुश्किल है, नेटवर्क बड़ा मुश्किल है।
अखबार वाले तो इसलिए जीत जाते हैं क्योंकि उनको सरकार से सस्ता कागज़ मिलता है और उनको करोड़ों रुपए की एडवर्टाइजमेंट मिलती है। हमारे अखबारों को करोड़ों रुपए की एडवर्टाइजमेंट नहीं मिलती क्योंकि हमारी फैक्ट्रियाँ नहीं है और इसलिए हमारे लोगों का अखबार चलता नहीं है, क्योंकि अखबार की कीमत बहुत ज़्यादा होती है छपने के बाद में, एडवर्टाइजमेंट से सस्ती पड़ जाती है, उनसे फ़ायदा भी होता है। तो टीवी में तो उम्मीद ही छोड़ दीजिए, क्योंकि टीवी तो सारे लगभग जा चुके हैं हमारे हाथ से, तो टीवी में हमें दिखाएगा कौन और टीवी में हमारी बात कौन करेगा, और करेगा तो उल्टी करेगा। तो जो रेडियो एफएम वगैरह है वहाँ भी हमारी पहुँच नहीं है, बहुत महँगे हैं और मैगजीन में हम जा नहीं सकते और पिक्चरों में हमें कोई पूछता नहीं। अभी आपने देखा होगा एक पिक्चर है, उसका प्रचार हो गया, उन लोगों ने सब सबने देख ली जिनको देखनी थी। हमारी पिक्चरों का तो प्रचार भी नहीं होता, हमारे लोग तो जाते भी नहीं, और जो जाते हैं उन्हें कोई पूछता नहीं, उनका प्रचार नहीं मिलता, मेन मीडिया में प्रचार नहीं मिलता, देश में उनकी चर्चा नहीं होती, जानबूझ के चर्चा दबाई जाती है क्योंकि मीडिया हमारा नहीं है, माध्यम हमारा नहीं है। मगर मीडिया उसका जीतता है, माध्यम उसका जीतता है, न्यूज़ उसकी जीतती है जिसके सुनने वाले ज़्यादा हों, जिसके पढ़ने वाले ज़्यादा हों, जिसके देखने वाले ज़्यादा हों। देखने वाले <clears throat> ज़्यादा कौन है? हम। पढ़ने वाले ज़्यादा कौन है? हम। सुनने वाले ज़्यादा कौन है? हम। तो बेशक कोई छापे, बेशक कोई टीवी चलाए और बेशक कोई ऑडियो चलाए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर हम उसको देखना बंद कर दें तो हमको उनका मीडिया देखना बंद कर देना चाहिए। टीवी बंद कर देना चाहिए, टीवी में फालतू की बात आती है, अखबार लेना बंद कर देना चाहिए, और अखबार ले भी रहे हैं तो उससे जूता साफ करना चाहिए। जूता साफ करने के लिए अखबार लेना चाहें बहुत अच्छी बात है, मगर पढ़ने के लिए खासतौर से उनका एडिटोरियल या उनकी न्यूज़ पढ़ने का कोई फायदा नहीं है। कोई एडवर्टाइजमेंट आई है उसे पढ़ लें, सारा अखबार में उल्टा लिखा होता है, उससे कोई फायदा नहीं है। तो आप जो पिक्चरें उनकी आती हैं वो पिक्चर देखना बंद कर दीजिए, इससे बेहतर है जो अंग्रेजी पिक्चर आती हैं उनको देख लीजिए। अंग्रेजी पिक्चरों में फिर भी बहुत बड़े सब्जेक्ट होते हैं, हमारी पिक्चरों में तो वही आडंबर, पूजा पाठ, रोना धोना, गाना, महँगे महँगे कपड़े, महँगे महँगे त्योहार, महँगे महँगे फेस्टिवल, फिर जात और जात, छोटी जात और बड़ी जात के उसमें नाम, फिर उसमें जो पात्र होते हैं वो बड़ी जात के पात्र और जो पिटने वाले होते हैं वो छोटी जात के, उसमें जातिवादी जातवाद भरा होता है, उसमें आडंबरी आडंबर भरा होता है। इसलिए उन पिक्चरों में हमारे लिए कुछ नहीं है, उसमें पैसा बर्बाद जाता है, टाइम भी बर्बाद जाता है, वो पिक्चर ना देखना अच्छा है। वैसे ही टीवी देखना बंद कर देना चाहिए, सीरियल में कुछ नहीं आता है। तो करें क्या, आपको अपना मीडिया बनाना है और अपना मीडिया देखना है। समण संघ में आप अपने सब्जेक्ट की वीडियो बनाइए, परिवार की बनाइए, पढ़ने की बनाइए, लिखने की बनाइए, कोई चीज अच्छी जानकारी है उसकी बनाइए, क्योंकि आप ही को सारा काम करना पड़ेगा। आप जब तक किसी के भरोसे बैठे रहेंगे तब तक मारे जाएँगे, और जब आप भरोसा बंद कर देंगे और बैसाखियां फेंक देंगे और किसी की शक्ल नहीं देखेंगे और शिकायत करना तो बिल्कुल बंद कर दीजिए। ये शिकायत मत कीजिए कि ये मीडिया हमको दिखाता नहीं है, ये यूट्यूब चैनल वाला हमको दिखाता नहीं है, ये अखबार में हमारा है नहीं, इसने हमारी बात नहीं की। क्यों कोई बात करेगा? हर दुनिया में जो बात करता है अपने परिवार की, अपने कुनबे की करता है। क्यों करेगा आपकी बात जब आप उसके परिवार में नहीं, आप उसके कुनबे में नहीं, तो क्यों करे और क्यों आप उम्मीद करते हो?
भीख लेने की आदत को छोड़िए और इस उम्मीद को छोड़िए जो उम्मीद आप झूठी झूठी बाँध लेते हैं। इन उम्मीदों से कुछ नहीं होने वाला है। इसलिए हर व्यक्ति को प्रेस का आदमी, हर व्यक्ति को मीडिया का आदमी, हर व्यक्ति को यूट्यूब का आदमी, हर व्यक्ति को प्रचार और प्रचार करना सीखिए। आपने अगर ध्यान नहीं दिया है तो मैं आपको ध्यान दिला दूँ, पिछले सत्तर सालों में जितनी भी एडवर्टाइजमेंट आती हैं और जितनी भी टीवी पिक्चर आती हैं या जितने भी सीरियल आते हैं या जितने भी नाटककार हैं या जो रेडियो पर मंचन कर रहे हैं या रेडियो पर बोल रहे हैं या टीवी पर बोल रहे हैं या पत्रिकाओं में संपादन दे रहे हैं या संपादक हैं या पत्रिका छाप रहे हैं या न्यूज़ न्यूज़पेपर के संपादक हैं या न्यूज़पेपर में संपादक छाप रहे हैं, उनमें से कोई कोई गिनती का एक आध आदमी हमारा होगा, वो भी नाम छुपा के पड़ा होगा। जिसने नाम खोल दिया, जिसका ये पता चल गया कि ये बंदा समण है, उसको निकाल के बाहर खड़ा कर देते, उसका कहीं कोई ज़िक्र नहीं है। तो हम पिछले सत्तर साल से उनका कचरा अपने दिमाग में लेके घूम रहे हैं। मैं जब मैं पढ़ता था तो मैं बीबीसी लंदन सुना करता था। बीबीसी लंदन रेडियो पे बहुत मुश्किल से लगता था, रेडियो सिलोन से आता था और मैं यहाँ के अखबार को पढ़ता था और यहाँ की न्यूज़ को सुनता था। तो मुझे ये बड़ा ताज्जुब होता था कि जो जानकारी बीबीसी लंदन दे रहा है, जो उसका एडिटोरियल दे रहा है, जो वो बता रहे हैं, उसमें और जो यहाँ जो जानकारी दी जा रही है उसमें तो जमीन आसमान का अंतर है। तो एक खबर में दो अंतर क्यों है? और एक अखबार एडिटोरियल में कुछ और लिखता है, दूसरा कुछ और लिखता है, तीसरा कुछ और लिखता है, और सारे के सारे हमारे खिलाफ, सारे के सारे हमारे बुद्धि को भ्रष्ट करने वाले एडिटोरियल है। कोई भी एडिटोरियल ऐसा नहीं है, कोई कम कोई ज़्यादा। तो मुझे ताज्जुब होता था। फिर बाद में पता चला कि भाई ये सारे सारे वही लोग बैठे हुए हैं जो लोग हमारे खिलाफ कैंपेन करते हैं। इसलिए आज जो मैं ये जो टॉपिक बताया था मैंने आपको शुरू में कि जितनी हम मेहनत कर रहे हैं उसमें 50 परसेंट मेहनत इस बात की होनी चाहिए कि हम अपनी बात को पहुँचा कैसे रहे हैं और कितनी तेज़ी से पहुँचा रहे हैं और किसको पहुँचा रहे हैं और कब पहुँचा रहे हैं। इस बात को पहुँचाने का जो माध्यम है मीडिया है, वो न्यूज़ है, वो मीडिया है, वो इंपॉर्टेंट है। तो कैसे आप पहुंचाएँगे? आप अपने घर पर बोर्ड लगाएँगे, फ्लैक्स लगाएँगे, या अपने घर पर पोस्टर बनाएँगे, या हाथ से पोस्टर बनाएँगे, या ब्लैक बोर्ड पर लिखेंगे, या फ़ोटो खींचेंगे, या फ़ोटो लगा लगाएँगे, ये क्या करेंगे? झंडा लगाएँगे, तख्ती लगा लगाएँगे, बैनर बिल्ले लगाएँगे, कैप लगाएँगे, टी शर्ट पहनेंगे, क्या करेंगे वो आपके ऊपर है। आप ये देखिए कि आप we the people समण संघ का क्या क्या आगे तक पहुँचा सकते हैं। कोई चाहे तो हाथ से वी बना के उसका फ़ोटो खींच के लगा सकता है, घर पर टांग सकता है, अपने घर में फ्रेम करा के लगा लगा सकता है। अभी यहाँ जो हमारे स्पोक हैं करमवीर सिंह जो सर हैं, उन्होंने अपनी शादी में वी द पीपल का पोस्टर लगाए, बहुत अच्छे अच्छे पोस्टर लगाए। उन पोस्टर पे फ़ोन नंबर भी गया और वो पोस्टर सारे लोगों ने आते जाते वहाँ देखे। उन्होंने अपनी लड़की की शादी में जो उनके समधी थे उनको एक पोस्टर दिया भी, वो बुद्ध का पोस्टर, वो बाबा साहब का पोस्टर वी के साथ लगा हुआ इतना लाजवाब लग रहा था जिसका कोई जवाब नहीं। तो आप वो पोस्टर अपने घर में कब टांगेंगे, कब बनवाएँगे, कब देखेंगे, कब अपने घर के दरवाजे पर टांगेंगे, कब भी लगाएँगे, कब अपने साइकिल पर भी लगाएँगे, कब स्कूटर पर भी लगाएँगे, ये आपके ऊपर है कि आपको आज़ाद कितनी जल्दी होना है, आपको अपने बच्चों को बचाना कितनी जल्दी है, आपको इकट्ठा कितना जल्दी होना है। और आप ये सोचें कि ये काम कोई और करेगा, फिर तो बात नहीं बनने वाली, फिर तो मामला खराब हो जाएगा, क्योंकि आप दूसरे से उम्मीद करना है और दूसरा आपके लिए काम क्यों करेगा। काम तो हमें ही करना पड़ेगा, क्योंकि जुड़ने की जिद तो हमारी है, किसी और की तो है नहीं, बाकी तो सबकी तोड़ने की जिद है। आपने जो यहाँ चौदह अप्रैल का डंका बजा दिया है और चौदह अप्रैल का जो वीडियो धनाधन चल रहा है और खूब शेयरिंग हो रही है, वो एक लाख सत्तर हजार, एक लाख सत्तर हजार तक पहुँच गया है। यानी कि वो वीडियो जो ऑफिशियली है वो तीन साढ़े तीन लाख तो यहाँ दिखा रहा है, और अगर फेसबुक और सबका जो व्हाट्सएप का उसका डाटा नहीं आता तो वो दसियों लाख लोगों तक वीडियो जा चुका है। और उस वीडियो में जो आपने कहा है कि चौदह अप्रैल को सबको इकट्ठा होना चाहिए, तो पर्ची वाले लोगों की आफत आ रही है, जिसमें आपने ये कह दिया कि हम पैसा नहीं देंगे, हम तो अपनी रोटी लेके मैदान में आएँगे, हमें मैदान बता दो कौन सा है, हम तो अपनी दरी लेके आएँगे, अपनी चादर लेके आएँगे, हमको टेंट नहीं चाहिए भाई, हमको बारात में नहीं आना, हमको नहीं खानी हलवा पूड़ी बाबा साहब की, सारा तो हमारा अधिकार चला गया, सारा संविधान चला गया और तुम हलवा पूड़ी खा रहे हो। अरे काय का जन्मदिन मना रहे हो तुम, कैसा जन्मदिन मना रहे हो, क्या था तुमने अपना जन्मदिन मनाया? जन्मदिन पे कोई अलग अलग मनाता है क्या? अपने बाप का जन्मदिन क्या सब लोग अलग अलग मनाते हैं क्या? घर में अगर छह बच्चे हैं तो बाप का जन्मदिन अलग अलग मनाएँगे। ऐसे बच्चों को तो लात मार के निकाल देना चाहिए जो अपने बाप का जन्मदिन अलग अलग मनाते हैं। ये स्टेटमेंट को बोलना चाहिए सबको, और बोलना चाहिए कि समण संघ ने ये कहा है कि जो अपने बाप का अलग अलग जन्मदिन मनाते हैं ऐसे बच्चों को लात मार के निकाल देना चाहिए। लात मारकर बोलना, इन्होंने अपने बाप का नाम पूरा मिट्टी में मिला दिया और पूरा जड़ से खत्म कर दिया जो वो लेके आए थे, जो घर उन्होंने बनाया था। और ऊपर से कहते हैं हम जन्मदिन मना रहे हैं, जन्मदिन मना रहे हैं। अरे दुनिया हंसती है, छह दिन एक ही शहर के अंदर छह अलग अलग जन्मदिन मना रहे हो, ठीक है अपने अपने घर में मना लो, मगर सिटी का तो सामूहिक रूप से एक मनाओ। और फिर पैसा किस बात का खर्च करना है, किस बात का लाखों करोड़ रुपया खर्च करना है, करोड़ रुपया अरबों रुपया खर्च हो जाता है उसके अंदर, फायदा क्या है उसका? जब सारे अधिकार चले गए, सब चीज चले गए, तो कौन सा जन्मदिन का फायदा हुआ? बाबा साहब होते तो जो छड़ी उनके पास थी उस छड़ी को मारते मारते तोड़ देते इन गधों के ऊपर, और इनको शर्म नहीं आती। बाबा साहब की आंख क्या बंद हुई, पूरा पूरा मिशन मिट्टी में मिला दिया, पूरा पूरा जो जुड़ने जोड़ने का कार्यक्रम जो बाबा साहब ने ऑर्गेनाइज होने का दिया था सारा खत्म कर दिया। ये बात आपको बार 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 बतानी पड़ेगी, आप ही मीडिया हो, अगर बताओगे नहीं तो जन्मदिन फिर अलग अलग मनेगा, और अगर जन्मदिन अलग अलग मनेगा तो फिर जुड़ने जोड़ने का काम खत्म हो जाएगा, फिर नहीं हो सकता। इसलिए अभी से शुरू करना है, तुरंत शुरू करना है, जैसे चाहे वैसे शुरू करना है, क्योंकि जिद हमारी जोड़ने की है, जिद बचने की है।
और रिज़ल्ट बहुत अच्छे आ रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। आप भी कान लगा के रखिए कि लोगों में बड़ी हलचल हो रही है। थोड़ा सा ज़ोर और लगाइए, सब लोग सीधे होने होने वाले हैं। जो टेढ़े चलने वाले हैं वो अपनी चाल सीधी कर रहे हैं। थोड़ी बहुत दिक्कत हो रही है क्योंकि इतने दिन से टेढ़े चल रहे हैं तो कह रहे हैं सीधी कैसे करें बाबूजी, अब तो पैर भी टेढ़ा ही पड़ता है। तो वो जो पैर है वो ठीक करना है। वो पैर उनका हर हालत में ठीक होगा जब आप उनका चंदा बंद कर दोगे, क्योंकि उनकी चाल जो टेढ़ी है वो चंदे से टेढ़ी है। आपने देखा होगा नचनिया को अगर पैसा मिलता रहे तो नचनिया एक गाने को तीन दिन तक गाती रहेगी, तीन दिन तक। उस पर आप पैसा बांटते रहो, पैसा फेंकते रहो, नचनिया उसी लाइन को तीन दिन तक गाती रहेगी। ये ठीक हमारे यहाँ जो चंदे का धंधा करने वाले जो नचनिया लोग हैं, ये उनका काम है। आप पैसा फेंकते हो और वो नाचते हैं, वो पैसा फेंकते हो नाचते हो, भाई उनको नाचने की आदत पड़ गई है। आप पैसा फेंकना बंद कर दो तो ठीक हो जाएँगे। अब नाचने का समय नहीं है, जब हमारे अधिकार आ जाए, खूब पैसा फेंकना, खूब नचवाना, कोई दिक्कत नहीं है, मगर अभी समस्या है। अभी अगर वो नाचते रहे नाचते रहे तो घर लुट जाएगा। अब उसमें कुछ बचा नहीं है, बस खिड़की दरवाजे रह गए हैं, अगर वो भी चले गए तो घर खत्म हो जाएगा। इसलिए जिद्द हमारी जुड़ने की है, जिद्द हमारी बचने की है और हर हालत में बचेंगे। चौदह अप्रैल को ज़ोर शोर से प्रचार कर, करिए कि चौदह अप्रैल मनेगा एक, पैसा देंगे दब, इकट्ठे होके आओगे जब। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएँ, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ़ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
Sangham शरणं गच्छामि।
Sangham शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Buddham शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Buddham शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Dhammam शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Dhammam शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Sangham शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Sangham शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Buddham शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Buddham शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Dhammam शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Dhammam शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Sangham शरणं गच्छामि।
Tatiyampi Sangham शरणं गच्छामि।
साधु साधु साधु।